सब्सक्राइब कीजिए टेकी जैमीन को और बेल आइकन को दबाएए लेटेस्ट टेक्नोलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है जैमीन आप देख रहें टेकी जैमीन दोस्तों OnePlus लेके आगा है अपना OnePlus 7T जो एक बहुत ही अच्छी स्पेसिफिकेशन के साथ में आपको यह फोन मिल जाता है और यह फोन आपको एक flagship device आपको देखने को मिल जाता है और यह OnePlus 7 और OnePlus 7 Pro का एक successor version देखने को मिल जाता है यह फोन और यह फोन बहुत ही अच्छा है तो आज हम बात करें कि इस फोन के बारे में आपको 6.55 इंचेस की full HD resolution के साथ में आपको HDR 10 plus वाली display देखने को मिल जाती है यह display आपको fluid amulet screen देखने को मिल जाती है यह display quality बहुत ही अच्छी है और इसमें आपको 19 Hz का screen refreshment देखने को मिल जाता है यानि कि जो आपको OnePlus 7 Pro में देखने को मिल था वैसा screen refreshment इस phone में देखने सब फरक है लेकिन एक improvement के रूप में आपको यह बहुत एच्छी display देखने को मिल जाती है 20 शुनाइंट aspect ratio देखने को मिल जाता है और इसमें आपको 3D Corning Gorilla Glass का protection front और rear दोनों तरफ आपको मिल जाता है यह display और body camera यह smartphone बहुत ही better रहता है और यह flagship device आपको बनाता है इस phone को अब बात आती है इस phone के chipset की तो बज़ता है कि इसमें आपको chipset जो मिलता है वो snapdragon 855 plus processor देखने को मिल जाता है जो एक 7nm बेस technology पे काम करता है octocot powered at 2.96 gigahertz पे clocked है Adreno 640 का आपको GPU देखने को मिल जाता है यहनी कि performance आपको next level की देखने को मिल जाती है जो पुराना वाला OnePlus 7 और OnePlus 7 Pro था उसमें आपको सिर्फ 855 देखने को मिल जाता है लेकिन यह आपको 855 plus के साथ में आपको upgrade देखने को मिल जाता है तो chipset की problem में यह smartphone बहुत ही अच्छा है अब बात आती है इस फोन के रियम और स्टोरेंट की बताता है इसमें दो अलग अलग विरेंट में अभी इंडिया में लॉंच कर दिया है जिसमें पेला विरेंट है 8GB 120 8GB वाला internal storage और 8GB RAM 26GB वाला internal storage वाला विरेंट देखने को मिल जाता है जो इसमें कोई भी ज़रूरत भी नहीं है इस microSD का लगाने के option क्योंकि और obviously आपको जो storage मिलती है वो ज्यादा मिल जाती है इसी दिया आपको कोई microSD का लगाने का option इस phone में देखने को नहीं मिलता है अब बात आती है इस phone के rear camera के तो rear में आपको जो camera मिलता है triple rear camera के setup देखने को मिल ज जाता है जिसमें जो primary lens है वो 48 मेगा विक्षल का camera जिसमें sony IMX 5806 का sensor देखने को मिल जाता है F1.6 का इसमें picture देखने को मिल जाता है और OIS EIS दोनों का option इस phone में देखने को मिल जाता है दूसरा जो camera वो 16 मेगा विक्षल का ए अल्ट्रा वाइट लेंस है F2.2 का इसमें picture द देखने को मिल जाता है और इसमें 2X Optical Zoom का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है दूसरी बात ड्यूल टोन एरे डिफ्रेस्ट देखने को मिल जाती है 4K और 10MP तक की 13-16fps दोनों में रेकॉर्डिंग कर सकते हो यह है इसके साथ में और 9-16fps तक का सुपर स्लो मोशन का भी ऑप् तो कैमरा के मामले में यह फोन बहुत ही अच्छा है और फ्लेक्षिप लेवल का कैमरा सेटप मी देखने को मिल जाता है यह अब बाता था की फोन के फरंट फेसिंग कैमरा की बात करते है इसमें आपको 16MP की सेभी देखने को मिल जाती है जिसमें तोनी IMX471 का सेंशर देख सकते हो हाँ यहाँ भी एक फरक है वन प्लस 7 परो में आपको पॉप सेली कैमेरा देखने को मिल जाता है अब बातаюсь इस Это only लौन शाज्य सोप्टर kaik बताँ इसमें ब्हुत जाती इस पॉन की बैटरी मिलती है though 3800 आपको बैटरी मिल को मिल जाता है यह बहुत अच्छी बात है 5W 6MP का चार्जिंग एडिप्टर आपको इस द बॉक्स देखने को मिल जाता है सॉफ्टर की बात पर है तो सॉफ्टर बहुत ही जादा लेटेस्ट है इसमें आपको Android 10 का सपोर्ट देखने को मिल जाता है जो एक आपको कस्टरमाइजेशन देखने को मिल जाता है आपको सॉफ्टर के मामने और बैटरी के मामने यह फोन बहुत ही अच्छा है अब बात आती इस फोन के कनेक्टिटी सेंसर की तो इसमें जो फ्लेक्शिफ लिएल के कनेक्टिटी सेंसर आपको देखने को मिल जाता है इसमें कोई भी 3.5mm cord jack भी देखने को नहीं मिला था, वो आपको OnePlus 7 Pro में भी नहीं देखने को मिला था, इस बार भी इसमें देखने को नहीं मिलता था, यह बात ध्यान रखेगा, दूसरी बार, Type-C का port है, Bluetooth का 5.0 का support देखने को मिल जाता है, Dual Band Wi-Fi का support देखने को मिल जाता है, NMC है, Dol B Atmos का भी support देखने को मिल जाता है, क्योंकि इसमें आपको Dual Stereo Speaker का भी support देखने को मिल जाता है, यह बहुत अच्छी बात है, speaker quality आपको बहुत ही better मिलेगी इस बार, दुसरी बात, इसमें आपको haptic vibration का भी support देखने को मिल जाता है, तो यह connectivity sensor के मामने, यह phone बहुत ही अच् तो बच्यत कहोंगा इसमें दो अलग अलग कलोरेंट देखने को मिल जाता है, गलेसियर ब्लीव और फ्रॉस्टेट इलवर ये दो अलग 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 कलोरेंट देखने को मिल जाते हैं, लेकिन प्राइस की बात आती तो 8128 जी वाला विरेंट इसकी प्राइस रखी गई 37,999 क प्राइस के प्राइस में आपको इस फोन पड़ेगा दूसरा भीरेंट है वो 8Gb 26G वाल विरेंट इसकी प्राइस की बात केजा बात between 3999 की प्राइस है निचिनीक, प्राइस आपको 14,000 के अंदर में आपको इस support पड़ेगा जबकि1 OnePlus 7 Pro के आपको एक 50,000 की ब्राइट में कोई फोन पढ़ता दा लेकिन ये 40,000 के अंडर में आपको फोन पढ़ जाएगा ये 70 ते बहुत ये अची स्पेसिकेशन के साथ में मिछ जाता ये फोन और इसकी जो सेलिंग है वो स्टार्ट होने वाली है कल से यार कि 28 सब्टेमर से इस ये बैटर कर दी इस बार रॉदी बाद इसमें आपको 19 Uhz का स्क्रीन रिफ्रेश्मेंट आपको देखने का मिल जाता है यनि 19hz वाली आपको डिस्पेले देखने को मिल डैते ये थोड़ा ता फरक है बाकी कोई और फरक देखने को नहीं मिलता है इस पॉन में इसी दिए में इतना ही बताना जबांगा कि अगर आपके पास OnePlus 7 और OnePlus 7 Pro है तो आप इस पॉन पे आपको अप्ग्रेट करने के जरूरत नहीं है आप OnePlus 8 का भी इन्टजार कर सकते हो अगर आपके पास OnePlus 7 और OnePlus 7 Pro नहीं है अगर आपको flagship device लेना ही है तो आप OnePlus 7 ना लिजेए फिर्व आपको OnePlus 7T लेना चाहिए क्योंकि जो specifically मिलती है वो बहुत ही एक price के range में आपको देखने का मिल जाती है अगर आपको देखने का मिल जाती है वो आपको देखने का मिल जाती है